हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने किचन में। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ ब्रोकली की सब्ज़ी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए, ये मैंने आधा केजी ब्रोकली ली है, जिसको मैंने अच्छे से गर्म पानी में नमक डाल के धो के मोटा मोटा काट लिया है। मैंने बड़े साइज़ के तीन आलू लिए हैं, जिनको मैंने धो के अच्छे से काट लिया है। दो हरी मिर्च ली है, जिनको मैंने लंबा काट लिया है। एक बड़ा प्याज जिसको मैंने काट लिया है, अदरक लहसुन का पेस्ट, दो टमाटर जिन्हें मैंने काट लिया है, एक पिंच हींग, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच जीरा। सबसे पहले एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल डाल के गरम कर लेंगे। देखिए तेल गरम हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा, धनिया पाउडर और हींग, अदरक लहसुन का पेस्ट और इनको चलाएंगे। अब हम डालेंगे प्याज, हरी मिर्ची और इनको गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। अब मैं इसमें डालूंगी हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर और इन सभी को अच्छे से फ्राई कर लूँगी। देखिए हमारा तड़का गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब मैं इसमें डालूंगी टमाटर। अब मैं इसमें डालूंगी स्वाद अनुसार नमक और इसको चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे और टमाटर को भी अच्छे से पका लेंगे। देखिए टमाटर पक गए हैं। अब इसमें डालेंगे आलू। आलू को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इनको थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। देखिए आलू अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब इसमें हम डालेंगे ब्रोकली।
और ब्रोकली को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए सभी सब्जियां मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो गई है। अब मैं इसे ढककर मीडियम फ्लेम पर सभी सब्जियों के गलने तक पकाऊंगी। बीच-बीच में सब्जी को चलाते रहेंगे ताकि सब्जी नीचे ना लग जाए। ये देखिए हमारी सब्जी अच्छे से गल गई है और अब मैं गैस का फ्लेम बंद कर दूंगी। और देखिए हमारी ब्रोकली की सब्जी कितनी जल्दी, कितनी आसानी से बनकर तैयार हो गई है। मैंने इसे धनिए से गार्निश कर लिया है। ये देखिए बनकर यह कितनी स्वादिष्ट दिख रही है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि आपको मेरी ब्रोकली की रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.